आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा, यह जो आप शिव मंदिर देख रहे हैं, यह शिव मंदिर दो जंगलों के बीच में बैठा हुआ, बीच में रास्ता है, क्योंकि इस जगह पर इतना घनघोर जंगल था कि एक दो आदमी ऐसा चल नहीं सकता था, लेकिन डर भगाने के लिए इसको बना दिया गया है। और यह दो देख रहे पहाड़ी क्षेत्र है पूरा, यहाँ पर कभी कभी तेंदुआ और रीछ या बाघ का कभी कभी आमना सामना हो जाता था, कई लोगों से हुआ है, लेकिन जब से मंदिर बना है तब से भी भय अभी नहीं है। और इस मंदिर की एक खासियत सन उन्नीस में इसकी एक प्रतिष्ठा एक मिस्त्री जी ने किया था, राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट का, छत्तीसगढ़ का, तो उसी ने बनवाया है। और इसका बहुत भव्य और प्राण प्रतिष्ठा उन्नीस संतानवे में हुआ था। और अभी उन्नीस दो हज़ार चार में कुंवार मास के महीना के आसपास इसमें ये इस शिवलिंग से ये नेत्र खुला था अपने आप और उससे अपने आप आंसू बहा करता था। बाद में इसका ट्रस्ट बनाया गया, कुछ लोगों ने बस्ती चार सात आठ गांव के लोग, और बाद में यहाँ के पैसा बटोर बटोर कर भागने लगे। कई कई लोग तो विज्ञान भी आए थे, महाराष्ट्र की तरफ से, मुंबई से भी आए थे इसको चेक करने के लिए, लेकिन कोई भी रिजल्ट नहीं निकला, क्योंकि पर ये जो शिवलिंग देख रहे हैं इसी का पहले ये शिवलिंग इसका था, वो संगमरमर का था, लेकिन अब बाद में ये अपने आप बदल गया जब से आँख आ गया। तो यहाँ पर जो भी मनोकामना मांगी जाती है वह पूर्ण। ये मनोकामना वाली जो कलश अभी शिवरात्रि है 2020 का, उसी शिवरात्रि का है, तो शिवरात्रि के दिन का ही ये शूट की गई है। और आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ। तो यह इच्छित मनोकामनाएं पूर्ण करता है। अब यहाँ से कितने लोगों ने पैसा पकड़ पकड़ कर भाग गए थे, तो इस कारण से यहाँ का जो आँख है भगवान शिव का या शिवलिंग का, तो वो पूरा अपने आप बंद हो गया और आँख आंसू निकलना बंद हो गया, क्योंकि मैंने खुद अपने आँखों से देखा था, यह सत्य बात है। और कभी भी आप आ सकते हो राजनांदगांव डिस्ट्रिक्ट से, यहाँ कम से कम आपको सौ डेढ़ सौ किलोमीटर की आपको सफ़र करना पड़ेगा, तब ये आपके दर्शन हो पाएंगे। जंगल के बीच में है। और यहाँ पर देख शिवरात्रि में सभी बच्चे लोग, सब जितने भी लड़कियाँ हैं सभी देखने के लिए और आसपास गांव के लोग आते हैं, बहुत दूर से भी आते हैं यहाँ पर। यह जागृत शिवलिंग है, यहाँ पर इच्छित मनोकामना पूर्ण आप देख सकते हो इसी तरह से। और जो जिसने शिवलिंग प्रतिष्ठा किया उनकी पत्नी यहाँ पर है, उसकी बेटी भी है। और यहाँ पर सब पूजा पाठ चल रहा है, ये सब दर्शन अभ्यर्थी है, गांव वाले हैं, ये सब लोग आए हैं देखने के लिए। इस तरह से आप कभी आकर इसकी दर्शन कर सकते हो, आपकी मनोकामना पूरी। जय महाकाल, जय महामृत्युंजय।